नमस्कार दसक मित्रों लुकमंचिना कारेक्रमा आपनू स्वागाच्चे स्वाराबुदिन एंकाउंटर केस मां अनेक टर्न आवेला छेना आज एक वदू टर्न आजे आवे होतों के सुप्रीम कोट मां सीबी आईये वोतानों मिट्टम रिपोर्ट वोतानों काम चलाओ रिपोर्ट जे प्रथम तबकानों रिपोर्ट सुप्रीम कोट मां रजु करे जे चर्चा सरुथी थती हती कि आ रिपोर्ट नी साथे साथे CBI को चोक्तस डिमांड पन रजु कर से CBI ये दाना मुझ अब एक डिमांड रजु करी के गुजरात बाहार सोरा बुदिन केस चलावा मावे डिबान करिये तूरसी प्रजापती नौँ केस नी तपास पंद जे सोराबुदिन कोसर बीई ःन्य तूरसी प्रजापती केस से संकड़ा अज़े त्रु नै केस एक किजा सा अमें साथी माड़ी ने डीजी वंजारा अने अन्य अधिकारियों ने क्लेंचीट आपवा मावेशे चार्षीट मा तेमना नाम नो उल्लेक नाची आग तूलसी प्रजापती नो केस नी चार्षीट एक तरफ दानता नी कौर्ट मा रजू थती हती त्या बिजी तरफ सी बी आईये सुप्रीम कौर्ट स्रमाक्स मांगनी करिया थी के तूलसी प्रजापती नो केस पन अमने स्वपवा मावे अनेक अठकरोनी वच्चे हवे सूथ से सुप्रीम कौर्ट पोतानुसू स्टेंड लेसे समगर राज्यमा समगर देशमा अचर्चालम इसे बनाजी गुजर गुजरात नो केस चलावानी डिमांड ए आप पहली डिमांड नसी आप पहला पन आप्रकानी डिमांड था लिए बियाजार बेना कुमीत उफानों ना केस पेकी बेकेस बेस्ट बेकरी केस अने बिलकीस बानों केस गुजरात बार चलावानी डिमांड था याने तो गुज गुजरात पोलिस गुजरात नियायत तंत्र अविश्वास नी आ बात तो नहीं आ तमाम चल्चा अजी लुकमंच ना कारेक्रम मा राप्पा मावीशे अन्या कारेक्रम मा भाग लेवा माटे हैं स्वाचिक संसानी बागडोर संभारी रहिला के जो पोते स्वाचिक संसा चलागी दाशी तिमाद तीस्ता सेतलवार जी अत्यारे अपनी साथे उपास जीचे तिस्ता जी आपका स्वागत है लुकमंच कारेक्रम ने नमस्कार नमस्कार नंगो के केस गुजरात के बाहर करने से हकिकत में कोई फाइदा होता है क्या उनका या उनके पीछे क्या मकसद होता है गुजरात के बाहर केस च्राने के लिए और सोरागोदिन केस जो सुप्रीम कौड के सामने सीबीज आई ise अपना रिपोर्ट पेस करने से केसा साथ जो बत रखी है कि सोराबुदिन एंकाउंटर केस भी गुजराद के बाहर प्रोसीड होना चाहिए अब के आपके प्रतिक्रिया क्या है देखिए ये जो हमारा जैसे आपने कहा शुरू से हमारी ये मांग थी कि गुजराद के कौमी दंगों के केसे 2002 के केसे को बाहर चलाया जाए इसके पी कानून व्यवस्ता अब ये देखिए कि सारी कानून व्यवस्ता गुजरात की पुलिस से लेकर क्राइम ब्रांच से लेकर तपासी व्यवस्ता मतलब इन्वेस्टिगेशन मशीनरी और उसके बाद नाए मन में आप देखो अगर बेल का रेकॉर्ड देख लीजे बेल देने तो इस तरह के महल में जब दंगाई घूम फिर रहे अपने इलाकों में 7-8-8 साल केस नहीं चल रहे हैं वही दंगाईयों को पुलिटिकल पेट्रिनेज है मतलब राजनितिक सपोर्ट है बकाइदा राजनितिक सपोर्ट है कानून व्यवस्ता मतलब पुलिटिकल क्लास का उस सूरते हाल में ये डिमान बहुती जिमेदारी के साथ हमने रखा था ये कहते हुए कि जब वही लोग उनफोर्चनेटली जिन्होंने दंगाई को या तो सपोर्ट दिया या दंगे में हासिल थे वो सरकार या पावर में हैं उस व्यवस्ता में वही एरिया में इंसाफ म मिलाना या मिलवाना मुश्किल होता है इसलिए ये मांग हमने रखी थी अनफोर्चनेटली आज भी वो सूरते हाल जादा तर वही प्रस्तूत है इसलिए वो मांग हमारी जा रही है हाला कि सुप्रीम कौट ने दो बार देने के बाद उनको लगा कि बार बार नहीं दे सकत इसलिए केस यहां पे चल रहा है आप कर कभी देखिये जहां पर गुलबक का केस चल रहा है तो या गाम का केस चल रहा है तो महाल में वॉक्टिम & वितिनस एक भए के महाल में áप혼 जबानी दे रहा धार है तो पर बात यहीं हमने मांग रहे हैं अन् Э Netherlands कि गुजरात की जूरी और पॉलिस में टिस्ता जी को कोई विस्वास नहीं है यह नहीं कहा अपने बोला कि जिस टंग से बेल रिजेक्ट होते थे मैं 2002 में 2002 में बाइल जैसे दिये जाते थे वह डौट फुल है यह या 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 कि गुजरात की जूरी में कम विस्वास है नहीं हमारे अपको बहुत ही जिम्मेतारी से कह रही हूं कि सेशिंस कॉर्ट की जजेज ने बेल को नका रहा तो हमको उसमे विश्वास था लोग कॉ अगर पूछ रहे हैं तो आपको विस्वास होता है और अगर आपके खिलाफ कोई केस जाता है तो आपको विस्वास ने यह मेरा सवाल नहीं है सर आप पूछ रहे हैं तो मेरा जवाब भी सुन लीजिए कि यह दंगे का मामला है कि दंगे में पांच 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 दस दर बाराबारा लोगों को मारने वाले लोग! श मंनें क्ईसमों कोड IV, nee, स्कॉधन , मुद्दा क्या है? कातिल का मुछा है. एक तषियू कोड बारा, फिर 15 लोगों को मारा. पंद्रह लड्कियों को रेप करके मारा जला दिया. यह मामूली उड़ित wish process. ये mass crime कहलाया जाता है, heinous crime कहला जाता है, इनको शुरू से आखे तक ये witness नाम ले रहे हैं, F.I.R. में उनका नाम आया, फिर crime branch ने हटा दिया, इसलिए हम Supreme में गए, फिर वापस वो लोग F.I.R. में दर्ज हुए, इस तरह के आरोपी, सवाल हमारा और किसका नहीं है, जब का रोच कमाने वाले लोग, वहां पे शकरकन बेचने वाले लोग, और ये दादा वहां पे घूम रहे हैं, क्या उस महोल में न्याय मिल सकता है, आप ही जबाद दीजिए, इसलिए आपने बोला कि सिसल्स court में बेल रिजेक्ट होते हैं, हाई court में बेल दिये जाते हैं, यानि सुप्रीम कौट में कहिए बात, मैं आगे आपको बताऊंगा, आप भी बताएं, हम भी बताएंगे, मास्क क्राइम हुआ है, आपने बुला है कि गुजरात में दंगाईों को की जो पीडा थी, जो भय है, आज भी है, वो आपने बोला है, कस्मीर में मास्क क्राइम उससे 爸 है, अजिस सुफया नओे यón भी जाद़ा शे पंदिटों की और मच्चीों के पर रैप किया जाता था उनको मार दिया गपा हाँ तर टि से कहां थी जवोंकर तक जब वहां से कासमीर के बार किस चलाऑई है, आप अप ऐसी डिमांड तीस्ता जी ने क्यो नहीं की क्यों अ अभी आप हमेजे जवाब दिने दीजे, जिसे आपने सब, आपने काट, आपने काट, इसलिए पूरा प्लैटम्ट, मगर आप काट, क्योंकि तीन-चार बार आपने मुझे बीच में काटा, नहीं, आप अगर रिलाक्स, नहीं, आप अगर कीजिए, क्योंकि जब हम गुजरा की जिम्मेदारी नहीं है, कि वो हर जगर जाके लड़े, बार-बार, जब हम गुजरात के बारे में मामला उठाते हैं, तो काश्मीर का मामला, या किसी तस्लीमा नस्रीन का मामला, ये डिफेंसिव रियक्शन है आपका भी, और ये राज्य के मुखर मंत्री का भी, सवाल सवाल ये है कि 2002 में यहां पे हुआ था, वो सही हुआ था या गलत हुआ था, एक बहुत ही गलत कांट जो गोध्रा में हुआ, जिसके में मानते है कि सजा होनी चाहिए, कन्विक्शन होना चाहिए, वो इंसिडेन को लेकर जब राज्य की सरकार एक पूरा रिवेंच कि लिए और भुखते हैं कि अर्छी चर्चय रहते हैं तो आप अगर 10-30 हैं तो हम उसको विलकॉम करते हुए, हम भष जगह नहीं जा सकते हैं वहां पार्भी इमांन होनी चाहिए थी, मगर यहीं 성an हम और कि भी लिए मा हमों छेगि जए साफे, आप एपने benchmark से को बेय बह पुनरोफ है कि इंसाफ के लिए लड़ने का हमने गुज्रा empieza के रिजरात के बारे में लड़ा और आज भी लड़ेंगे आगे लड़ेंगे तेस्तरी में गुज्रात की सिद्धarta के सिमिवीद नहीं कि ड़ती है इस पर सुप्रीम कोट में जब रिपोर्टी पर सुप्रीम कोट पूरे देश की बात कर रहा हूं चाहे दंगा गुजरात में हो चाहे कर्सकर में तो मेरा सिद्धा आपको सवाल है कि गुजरात में आपको किसने इन्विटेशन दिया था कि तीस्ता जी आप आई ए हम तो यहां बरबाद हो गए गुजरात में कोई हमारी सुनता नहीं है गुजरात में क्या कोई और इसे एंजियो चलाने वाली नहीं है कोई ऐसी कोई आपको सब्सक्राइब नहीं होने वाला है गुजरात में नारेंद्र मोदी जी का इंविटेशन जरूरी है ना आपके चैनल का इंविटेशन जरूरी है हमको बंबे में बैठे बैठे 27, 28 और 1 मार्च को कम से कम 300 फोन आये थे और मैं मानती हूँ गुजरात के नागरिक सब्सक्राइटी का एक फेलियर था कि यहां के लोग भय के वज़े से यह बाते नहीं उठा सके यह इतना भय पहला हुआ था आप किसी से भी पूछ लीजे वरिश्ट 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 लोगों को पूची देए कि क्या जरु रह था है आपको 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 अपनी और अमिच्छा की बाकी पुलिस ओफिसर को चाच्छीर किया जाता है जैसे कुलदीब शर्मा हो, सीपी ठाकुरो, अनुपम गेलोट हो उनको सब चाच्छीर किया जाता है क्योंकि वो हुकुम से बाहर काम नहीं करते, constitutionally वो काम करते हैं और हुकुम नहीं चलाते, तो ये विंडिक्टिव एड्मिनिस्ट्रेशन कहीं न कहीं प्रजा को भी पता चल गया है, और मुझे लगता है, आपको आपका माना है कुझदा की प्रजा ने यही गवर्मेंट को रिपीट की है, 2007 में, 2007 में, और 2002 में भी, नहीं 2002 और 2007 में, तो दो दो बार अगर का यह मतलब है कि एक भी आवाज, अगर हजार आवाज के खिलाफ हो तो आवाज को बोलने का हक है, जाए आप माने या ना माने हम जामने मानने वाले लोग है, अगर हमारे खिलाफ एक भी आवाज हो तो आम उसको सुनते हैं, अगर आप में वो शमता नहीं है, तो यह आप का पुख्यार को सामने हो हों अगे सब्सक्राइप सबस्टा अर दो साशन हों में हैं डोर्येटिति घांनी यह मुझे खोका बादन अगया ऐसे इंप्छना है इसे में यह अगर है थे हुआ video अगर आपना। हमने आपन को खुद को आहने का इयाए किता है झाल दिया बीकूं कि I am हुथ कór बुलाई है एसलिए टो सुलिया तो यहाँ अगर और वह गरलाा वह था λंग जो के हमाया है आप किसी भी तत्यों को तोड़ने और मरड़ने के में माहिर है ऐसा आपके पर एलिगेशन गुजरात में से कई बार हो रहा है जब गुजरात के दंगापीडितों के सपत पत्रा लेकर आप पूरे देश में घुम रही थी अब बता रही जी के गुजरात में यह हुआ गुजरात में कैसे कैसे माहूर है जो भी सपत पत्रा लेकिया आप फी रही थी दावे किये थे वो खुखले साबित हुए है क्योंकि जो सीट की रचना सुप्रीम कोर्टे की उनके पुर्वा जक्स के दागवन में बताया कि तिस्ता जिने जीन लोगों के सबत पत्रा पेश किये हैं उन सभी लोगों ने हमें बताया कि हम कुछ नहीं जानते थे यह तिस्ता की ने लिखाया है यह आपके सामने यह एक एलिगेशन भी है आपको क्लेरिफिकेशन के लिए पूरा मुका दिया जाना है जी बहुत बहुत शुक्रिया एक तो बात है कि अभी केस चल रहे हैं जिसके बारे में SIT जो है स्पेशल इंवेस्टिकेशन टीम पुलिस की जैसे एक इंवेस्टिकेशन टीम है जो भी रागवन जी के कॉमेंट्स आपने पढ़े वो आपने मिसकोट किये हैं यह मेरा सरास लागवन जी ने यह कहा है कि इस तरह की आफिडेवित अभी सब प्रूफ करना कॉट में बाकी है इतना है उन्होंने कहा है दूसरी बात गुजराच सरकार और गुजराच की एक हद तक मीडिया ने बार बार दुनिया भर में कहने का मौकात लिया कि कॉसर बानों का केस नर अपने वोइस तेस्टिंग को यकीन मानते हुए तेलका पे कहा है कि मैंने यह हत्याकांड किया था मैंने यह बच्चे को तल्वार पे गुमाई थी यह पेट को चीरा था केस इस आल, जूरी इस आउट अभी तक यह तई नहीं हुआ कि बाबु बजरंगी सही बोल रहा है तेलका पे या बाबु बजरंगी सही बोल रहा है कॉर्ट में आफिडेविक का जहां तक मतलब है जब आफिडेविक की उपर आग्यूमेंट होंगे जब नरोड़ा पार्टिया और गुलबक्स के जज्जमेंट निकलेंगे तब आब यह कह सकते हैं कि यह आरोप सही है यह गलत है आज भी हमारा कहना है कि जो भी विटनिसेज ने आफि गुजराती मीडिया जिन्होंने दंगा बढ़ाने में हाथ लगाया मतलब यह संदेश पर एडिटर गिल संदेश और गुजरात समाचार पर एडिटर गिल का सरासर आरोप है कि उन्होंने 27-28 एक और 2-3 माच को इस तरह की खबरें चापी ताकि गुजरात जले वही मीडिय इस तरह का प्रचार आज भी करता है तो मैं मानती हूं मीडिया में थोड़ा से इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है कि जब केस चल रहे हैं ऐसे मैंने कहा वापस मैं कह रही हूं कि जूरी इस आउट डिसाइड होगा कोट में कि क्या वो एफिडेविट सही थी गलत थी किस ने बनवाई थी किस में नहीं मगर जूट में जूट मिला करके उसको सच साबित करना ये गलत है मैं आज भी कह रही हूं कि कौसर बानू का कान हुआ के नहीं ना आपने देखा है ना हमने देखा है वहां के विटनिस ने देखा था उसमें टाइमस ओफ इंडिया डेकन अग तक पहुंचेगा तब पता चलेगा कि वो कान सच था या गलत था मगर आज उसको लेकर सच और जूट बोलना मुझे लगता है डिफेंसिव रियाक्शन है मैं सरासर ये निगेट करती हूं कि हमने कभी भी कई भी जंग से गलत आफिटेविट किसी से फाइल करवाई ह हमने लीगल असिस्टेंस दिया विक्टिम ने अपना सच पेश किया और अभी तब कोई भी कॉर्ट ने ये कहा नहीं है कि आफिडेविट गलत है जिस्ता ही आपने बहुत लंबा क्लैरिफिकर सथा जिस्ता ही आपने लंबा सवाल पूचा उतना ही लंबा जवाब हमका दे जवाब देने का हक है तो हमारे लंबा जवाब देने का हक है आपका गलत जवाब है वो मुझे मानने की जरूरत भी नहीं है आप जो बोलते है वो ब्रह्मत सत्या है ऐसा भी नहीं है आपने मान लिया अगला सवाल बाद में सुनूंगी ये ब्रह्मत सत्या जैसे आप लव कि आपने बुला इसलिए हम यहां पर आए मगर आप चो सवाल कर रहे हैं उससे साबित होता है कि आप पूरी तरह एक तरफ प्रोपगांड़ा की एक हिस्सेदार है इसलिए हमने लंबा जबा आप जो भी मानते हैं मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है मैं आपको सोना पड़ जो भी का हो एक और बात है सुप्रीम कोट की डिवीजन बैंच के जज अरिजित पसायत पीस साइस इवं अपताफ आलम तीन जजों की जो डिवीजन बैंच थी उनके सामने के राजवन ने यह रिपोर्ट रिटर्न में रखा है रिटर्न में रिखा है और वो मैं आपसे प बदे बुल में च्काहिक के मेरा जवाब आप होने के बात है उनके बात करें मैं आप पन हम इन्टर्प्रटेशन मा देजिए यहा प्रिटर्ची जब रहा है यही बुला भी जाता है कि अपनी मातूर्ची का पुरन लगन और और को पन हम आप बीजाता है तो आप चिलाए के बात करूं आपने एक रागवन ने यह भी रिटरण में रीपोर्ट लिखा रखा है सुप्रीम कौर्ट के सामने इन्वेटेट का ममा और जो इन्वेटेट का ममा मैं मैं बोलूंगा क्यूंकि आपका जो जो रिपोर्ट में जो सेंटेंस वो लंबा होगा तो आपको लगेगा कि मिला सवाल भी लंबा है वहीं कि पांडे गुल्बग सोसाइटी में दंगायों का नेत्रू तो करे थे ऐसे एलिगेशन आप जैसे लोगों ने लगाय तो उसके बारे में उन्हों ने लखा है रागवन ने रिपोर्ट की कि उल्टे पांडे तो गायलो अगकी सब्सक्राइब तो ने पेइं। अब्ध्र направ जैसे भांडे भी पेस हुई, जब्ध में जो एक रागवन कि बतनी के बारे में आते, तो दो आपके बरावन कि नहीं करे गाएक, कि अब यहाल डिपर्ण के बारे में चोन किश्रु के पांड़ा पार्धार शूह कश् पढ़ा है, यह जो आप कोट कर रहे हैं, वो हमनतिका वाही, जो गुजराच सरकार की काउंसल है, उन्होंने यह पढ़े थे, उस्टेंसिबली कोटिंग फं दे रिपोर्ट, तो हम यह मानने के लिए तयार नहीं है, कि यह रागवन के शब्द है, सबसे पहली बात, दूसरी बात हम यह कहना चाह रहे हैं, क्योंकि आपने काफी लंबा सवाल पूचा, कि आज भी, हम बोलेंगे, हम जरूर बोलेंगे, क्योंकि इस ने, तो हमारा प्रभाक नहीं होगा पूरा, और आपका मंच ऐसा नहीं कि सिर्फ आप बोलेंगे, हम बिल्कुल बोलेंगे, और गुजरात के बारे में ही यह सवाल किये जा रहे हैं, और गुजरात 2002 के केस के बारे में, मुझे लगता है, आम गुजरात की जनता को आज भी खराब लगता है, सिर्फ 50% वोट लेके आप सारी गुजरात के लिए कोई नहीं बोलता, मैं बोलना चाहरी हूँ कि 2002 के केस को लेकर, जहां पर गुलबग सोसाइटी का मामला है, आज भी मैं कह रही हूँ कि सुप्रीम कॉर्ट में हमारी मांग साथ महिने के बाद मानी है, इसलिए उन्होंने जो भी हमने अलिगेशन इन्वेस्टिगेशन के बारे में किये थे, उन्होंने दो बाहर के ऑफिसर्स की मांग एकसेप्ट करके शिवानन जा और गीता जोरी को साइटी से बाहर निकाला है, ये भी मैं कहना चाहती हूँ, दूसरी बात मैं कहना चाहती हूँ, अगर गुल्बक सोसाइटी केस को लेकर या नरोडा पाटिया केस को लेकर, अगर कल ऐसे होता है कि माईसोर वाला, केके माईसोर वाला जैसे फर्स्ट पी आई, परीक जैसे सर्पी के ऑफिशल, दातानिया जैसे सर्पी के ऑफिशल, MK Tundan जैसे Joint CP और PB GONT जैसे DCP के लोगों खिलाफ अगर कल action होता है जो हमने मांग की है कि इनके खिलाफ proof है फिर भी SIT ने उनके खिलाफ कुछ नहीं किया है तो शायद हमारा यह कहना है कि यह हमारी मांग Supreme Court में थी कि SIT का भी investigation incomplete था और charge sheet further investigation करने की ज़रूरत है हमने further investigation की मांग की थी वो grant भी हो चुकी है उसके बाद ही काफी police control room records वगेरा रजू है court में हमारा यह कहना है कि आज भी investigations चालू है SIT वो investigation कर रही है Raul Sharma का evidence होगा Ashish Khetan का evidence होगा वो सब जो सब units में होगा नहीं हमारा यह कहना है कि आज भी हमारा कहना है बिल्कुल मगर court में कहने में हमारा यह कहना है कि सिर्फ Gulbuk Society और Narodapartya में हुआ वो सिर्फ कौमी दंगा नहीं था मगर करवाया हुआ साजिश के साथ incidents दे वो साबित होते है कि नहीं वो सवाल है गुजरात के लोग तो यह भी मानचे के साजिश तो आप खुज रच रही है क्योंकि आप जो यह मुहिम चला रही है मुझरात बार बार आ रही है जो दंगायों के केस के लिए आप जो बात कर रही है इस सब करने के लिए आपको इसे कहां से बिलते हैं गुजरात के लोग यह जानना चाते है एक तो बात में आपको कहना चाहती है कि हम दंगाय के कैस नहीं लड़ता है हम दंगापीडित के कैस लड़त che traveled क्योंकि तीन बार आपने दंगा पीरित के केस लड़ रहे हैं दंगा पीरित के केस लड़ रहे हैं दंगाईयों के खिलाव और मैं मानती हूं कि 50% गुज्राथ की प्रजा जो नरेंदर मोदी को वोट नहीं देती वो हमारी सेहमत में है कि जो गलत हुआ 2002 में उसका सच सामने आना चाहिए साथ साथ मैं आपको साथ साफ कहती हूं कि हमारी सांस्ता Citizens for Justice and Peace गए साल तक हिंदुस्तान में प्राइवेट डोनेशन से काम करती थी और आज United Nations हमको one third budget देता है United Nations की Human Rights Commissioner और मैं मानती हूं UN की Commissioner तभी कोई project को support करते हैं जब उनको मकता है कि ये इंसाफ की लड़ाई लडनी चाहिए तो यह हम मानते हैं कि पैसा कहा आता अगर सवाल करना है तो को कल केतन पारिक से भी किया जाएगा अमित शाह से भी किया जाएगा और मुख्यमंदी नरेंद मोदी से भी किया जाएगा कि उन्हों कि बैसाम से नरेंद मोदी के जाएगा कि में करता है w dispos Erfahr में उन नहीं स्कारा में तो डिया मैं बने जानता को पूछने का हक है आपको जैसे पूछने का हक है तो मैं बोल रही हूं कि हमारा पैसा प्राइविट डोनेशन तक लास चेर आता था अभी युनाइट नेशन भी हमको फंड कर रहा है किसी को एतराज इसमे नहीं होना चाहिए जैसे हम एतराज कर सकते हैं अब खवाल पूछ सकते हैं कि यहां के मुख्यमंत्य और यहां के राजनीतिक लीडरों के पैसा प्राइवेट एक्राफ में घूंकूर के जब प्रचार होता है तो वो तो इंडस्ट्रलिस पैसे बढ़ता है फिर गुजराद वाइबरन हो जाता है फिर MOU साइंग किये जाते हैं फिर 25 पैसा के अंदर आ जाता है मैंने जो सवाल किया कि गुजराद की साड़े पांच करोड जंता कि यह मुख्यमंत्री अगर वो प्लेन में गुंता है आपको ज्यादा लगता है आप मुंबई से गुजराद जब भी आते हैं प्लेन में आती है यह खर्चा भी निकलता होगा आपको जवाब जाता है यह खर्चा भी नहीं होगा आगे जाके यह वाम पंतियों के पैसे से कुछ मुहीम चलाई गई थी ने देखिए आप गलब है हम प्राइवेट डोनेशन से पैसा चलाते हैं पुरा सवाल करने का अधिकार आप जवाब दे सकती हो में मेरा सवाल कम् सच है या गलत है कोई भी कुछ भी है यह लोग तई करेंगे मगर मैं चुप रहता हूं मैं सवाल कर जब कर रहा हूं मैं आपसे यह पूछना चाहता हूं वांपंतियों की और से दंगा-पीडितो की मदद के लिए जक्तम मुघह कराई गए थी क्या यह मीडियेटर आप थे और और रईस खान थे जो आपके साथ उन्हें कर आए बन सब दपल तो मादको कर राया किसी को एक लाख रुप्या दिया किसी को पच्छास गा Ambani सवाल हो गया आप का सवाल मोण जा थह आप को क्ये रही हो आप इंटरप मत किजिए मैं आप मुली है वे आजहो सकते हैं यह थोड़ा मैंने सही रहा घुटा है यह अधर आप वहल आपकैसी तूदा रॉट सोड़ा है यह स्वाल पूछर्वाइथ पूछ्य िनकर सुछा उती रहे हैं। तो हम गुज्जात सरकार की फंडिंग के बारे में क्यों भात कर सकते हैं, बिलकुल हमारे से रिलिए, आपको अगर सुनना है तो सुनने हैं, ये गलत है, हम कह रहे हैं कि हमारे अकाउंट सुप्रीम कौट ने देखे हैं, पूरे प्राइवेट डोनेशन के हैं, आज मैंने तीन बार बोला कि हमारा फंडिंग, प्राइवेट फंडिंग, प्राइवेट डोनेशन से हुआ है, नहीं, बिलकुल नहीं, प्राइवेट सिटिजन से हुआ है, इंडस्टिलिस से हुआ है, सिटिजन से हुआ है, इंडस्टिलिस से हुआ है, और युनाइट नेशन, यू एन से हुआ है मगर डेफिनेटली अडानी से नहीं हुआ है और अम्बानी से नहीं हुआ है पायनियर बिस डिस्टेमब्र दो अजार आठ को एक रिपोर्ट पब्लीश हुआ था पायनियर जिसके चंदन मित्या भाजब के MP है मैंने अक्वार है आप उनके खिलाब हम बिल्कुल को लेंगे है नहीं किया है आप उसी का इग्जांपल उठा दे था हम बता रहें आपको क्लारिफार के जो रिपोर्ट पब्लीश हुई उसी की बात रखता रहा हूँ किसकी बाली क्या है वह जरूरत नहीं है क्योंकि चंदर मित्रा बाजा के MP हम बिल्कुल लीजिए तो इसलिए मैंने कहा चंदर मित्रा बीजेपी के MP है जवाहों को जो रकम मुहया कराई गई और पारिमन नात्वा में देने के लिए आपको माकपा के बंदाकरात ने दिये थे और वो डिवान ट्राप दिया था उनका नंबर भी उसमें प्रिंट हुआ है उसमें कुछ चुपाने की बात नहीं पंदरा लोगों को जिसको CPM उस दिवान में पैसा इकटा किया था CPM को उस पैसा बाटना था तो हमने बता है ये लोगों को नहीं मिलाए नहीं मिडियाटर थे नहीं मिडियाटर हमने सिर्फ लिस्ट दिया था हम मिडियाटर नहीं थे वाम पंतियों के पैसे CJP ने कभी लिये नहीं है हमने प्राइव भारतिया डोनेशन लिये है और United Nations High Commissioner for Human Rights अभी हमें फंड करता है इसी का इत्राद कोई भी देश में किसी का नहीं होना चाहिए और में बार बार कहते हूं UN Fund की बाद आप करें UN Fund तो स्टार्ट अभी हुआ अभी आपको आपको देने के लिए UN Fund स्टार्ट नहीं होता अगर इस तरह का शेडी फंडिंग होता यह मात में आपको साफ कहती हूं और भारतिया नागरेश कोई वामपंती का फंडिंग नहीं हुआ है प्राइवेट हिंदुस्तानी जिसकी जमीर है जिसको लगता है कि गुजरात में स्टेट स्पॉंसर जेनोसाइट बहुत खराब हुआ था उन्होंने अपने पैसे दिया है नाम अपने दिया और रइस खान ने बहुत लेना नहीं था है उन्होंने एक क्षा किया तो रईस खान आपसे नाराथ था और उन्होंने यह बताया था कि नाम दिये थी, उनको पैसे बाते गए, बागी दग्रा पीडितों को पैसे नहीं मिले, वो पैसे कहा गए, किसने चाहू कर किया है, किसने पैसा ले लिया है, वो सब नाराज़ी वो बाद में बार आई, आपका क्या कहना है? देखो मैंने बार-बार कहा कि CPM को 2000 के कुछ पैसे बाकी थे उनको बाटना था तो हमने कहा कि ये लोगों को जो पैसा नहीं मिला आप इनको दे दो उन्होंने कई को दिये कई उनके कारियकरता केने वाले को दिये मगर मैं बार-बार ये कहती हूँ कि आपने जो कहा था कि जो वसूल चर्चा के बज़ाए आपने सिर्फ ये कारियकरम में सिर्फ हमें अटैक करने के लिए रखा है क्योंकि मुझे लगता है कि कही न कही गुजरात की प्रजा में जो चर्चा सरकार की आज साल से लगातार चल रही है वो आज नहीं चल रही है लोग ये बात नहीं मान रहे हैं कि 2002 में 27 का जो गोधराकान के बाद जो जन संगहार और्गनाइज रूप से किया गया जिसमें तू का जोटीयद लिए लगाता गालत हुआ वियलुजरात के लोगों को लगाथ कि वो गलत हुआ उं पता चलेगा वह गलत है क्युट ही सहई ंसाफ की लडाएव लड़ना फकर की लडाई है और उस में हम शामिल हइए और शामिल रहे यह आपका कहना है मैं आगे बान क對 आपके साथ जो जो भी है वह आपके खिलाब क्यू होते है? आप एंग्सामपल दीजे आपके खिलाप एक्पया क्लपバने पेंटा है कि राइस यह लोग आपके खिलाब लगो कि यह री आपके साथ ती पया मुझ को उह है ताजरी नहीं है क्रिमनाल जेस्टिस सिस्ट्म का आपको ऊचुछ नहीं हो अपने कबियर किसी का केस लड़ाने होगा आपको खुछ जानकारी नहीं है, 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 आपको खुछ जानकारी नहीं है के बारे में कोई जानकारी नहीं, कोई भी रेप केस होता है, कोई भी मर्डर केस होता है, दुनिया भर में, देश भर में, इंडिया में, तो विटनिसेस होस्टाइल होते हैं, क्यूंकि डावरी केस में भी होते हैं, रेप केस में भी होते हैं, सब कुछ होते हैं, क्यूंकि प प्रोसेक्शन इंडिपेंडनेंट होना चाहिए ना भाजब के होने चाहिए ना CPM को होने चाहिए हम यह मांग कर रहे है कि कानून व्यवस्ता में फेर बदलाने चाहिए तो जाहिरा का पलतना या राइसकान का पलतना यह इस तरह की संगश में होता है मगा आज भी 600 से उपर विटनिस गुजरात की अंदर भाई के महौल में अपना सच बोल रहे हैं CISF प्रोटेक्शन की अंदर उसका लाज रखिये सरा इस तरह कर भाई का महौल गुजरात में होता तो आप इतनी बिंदास यहां बोल ही नहीं पाती है ऐसे आपको लगता है कि आप ऐसी मुहिम चल और रहे हैं इस्लाम में हिंदिस्तान में जो मुसल्मान वूर्ते हैं उन दे लुगे में रहे ल对्ले में बुट नना चाहिए नहीं का माईन है कि आपको क्या माना है की यह पको होना चाहिए या आपको false Lеп कि किलाफ है यो कि foarte किलाफ आप मुद्धे पर रहें, ऑगे बिलाफalid है इस तरह द相信 एक जाए है, मुझे चृ्लाइन की जर्लाए हो कि आया इस जाहत 먼 जाने, जिस तरह दॅगां को कम्यूनवाइजू कर रहे हैं में में अपको छिला को मैं जरूत मैं कि बने के जरूद है नहीं हमच में दित् 얼마 के जैशंगन कोई चाहिए। आपके चैनल बादे देखने बादे समझ जाएंगे कौन सच यहां पर मानती हूं आपको शाय है मैं रिक्वेस्ट करती हूं यहां पर बात बन कर दो क्यूंकि यह आप एक पोलिटिकल साजिट से बात कर रहे हो कर नहीं पर दो करा बाता है मैरा को सब्सक्राइशकी विर्म तरियों को सब्सक्राइश सने कहो जो भी हो रहे हैं जब जब जो पंदरा दिन में बीस दिन में फत्व होते हैं एक उरत के नाते, आपका क्या कहना है? हम वो फत्वे के भी खिलाफ है और पार्टन में जो आनंदी बेन ने रेप करवा है उसके भी खिलाफ है और मुख्यमंत्रिया दूसरे राजनीतिक लोग वुमनाइज करते हैं उसके भी खिलाफ है हम जहां पे भी औरत के राइट्स एफेक्ट होते हैं चाहे वो हिंदू धर में हो और मुस्लिम धर में हो उसके खिलाफ है आप पेरी पूरी बात सुन लिजिए शांती से ने तो आप अगर यह कहना भी चाहो ना कि आप गैसे तो हम कोई प्रॉब्लम नहीं है हमको यह पर आना जरूरी नहीं था आप में बुलाया अगर आपको सुनना है तो तरह तरह सुनिया है जहां पर इस बात कि जहां पर आप का सवाल है जिला जिला चिला चिला क्या आप बूलेगी चिला तो आप रहाएं इसने पास आप पेसे लेते हो उनको अच्छा लगेगा क्यूंकि यह मुहीब चलाने एक आप चले जा सकती हो आप सिफ आरोप के लिए कर रहे आप जा सकती हो और पुरे आदर के साथ बोला हूँ कि आपको सुनना नहीं है गुज्रात की साड़े पांच कऱर की जनता को अच्छी तरह से मालूम है कि हमें क्या करना है और हमारे गुज्रात की क्या हुआ अगर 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 इस तरह आपको यही तमाशा करना था तो पहले बोल देते नहीं हमने आपकी तरह देना है हमें वह बोलिये है और मैं यही कहना चाहती हूँ कि आप एक एक लवज आपके नरेंदर मोदी को एको करते हैं यह आपका माना है आप बाइसमाइंट से बात करेए शुरू से पहले इस सवाद से आप बाइसमाइंट से आप यह कर रही है नारेंद के बारे में अधान है कर दो है कोई नहीं है नो this canों करा है Kopf 이상तो है वर ाकस्मीर के बार नहीं वहता है इसे गुज्राटट बाय प्लेन आती है जाती है गुज्राट बारबार आती है तो इस अधाय पुछेंगे नरेंदर दिख वह सच है वह वह कोई मानेगा नहीं और जूठ है ऐसा भी हमों नहीं हो नहीं देखे सब आप बात में भी सुन लीजिए अभी आपने बहुत सारा भाषन कर लिया शायद आपको अगली बार भाज़प का टिकित भी मिल जाएगा आपको शायद भी बूलते च जब टॉक्षो करता है जब बात करते है जब सवार पूछा जाता है तो सवाल पूरा सुने की दिवर आपको तो सरकार के खिलाब एक बी चीज़ बरदाश नहीं कर से तो ऐसा लगता है कि आपकी पसंद की क्या सवार पूछना मेरा दर्म नहीं है और सवार कोई पर पूछ घर फतो हए तो तेना ची गुजरात निवस के प्रजाने कोई फ़रक परतो नछी न चर्चान वंचे लोकमंचना कारेकरम अध्य क्रिट उशक है घया ता चीस्ता जी आपको लोकमंचना कारेकरम आवे बदल अपना आपना भार मार आते आती वार कालेक वद्दू झाल झाल